कई बार हम पेरेंट्स बच्चों को डाइट में क्या चीज़ें इंक्लूड की जाएँ, इसको लेके परेशान रहते हैं। तो वो सारी चीज़ें जो अपने सात महीने के बच्चे को खिला सकते हैं, वो सब मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। और फ्रेंड्स, वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊँगी कुछ ऐसे टिप्स जो कि आपको ध्यान में रखनी है अपने बच्चों को ये चीज़ें खिलाते वक्त, ताकि आपके बेबी को किस तरह से एलर्जी का चांस ना हो, बच्चे को खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए और बच्चा खाने में इंटरेस्ट भी शो करे। तो देखिए, आपका बेबी अब सेवन मंथ्स का, सात महीने का हो गया है। तो अभी तक आपने थोड़ा बहुत बेबी को सॉलिड फ़ूड खिलाना स्टार्ट कर दिया होगा। जैसे आप ब्रेकफास्ट करते हैं, लंच करते हैं, डिनर करते हैं, ऐसे ही बेबी को चाहे थोड़ा सा क्यों ना हो, सॉलिड फ़ूड आप ज़रूर सर्व करें। इसके बाद पूरे दिन में आप बेबी को अगर ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं तो ब्रेस्ट फीडिंग कराइए या फिर फॉर्मूला मिल्क पिलाते हैं तो वो पिलाते रहें। सबसे पहले बात करते हैं ब्रेकफास्ट के बारे में। तो जैसे मान लीजिए आपका बेबी आठ या नौ बजे सुबह उठता है, तो उठते ही बेबी कोई भी सॉलिड फ़ूड ऑब्वियसली नहीं खाएगा। बेबी को शुरुआत में क्या चाहिए होगा, उठते ही या तो ब्रेस्ट फीडिंग अगर आप कराते हैं तो बेबी उसकी डिमांड करेगा या फिर फॉर्मूला मिल्क, तो वो आप बेबी को पिला दीजिए। फिर थोड़ी देर बाद बेबी को आप ब्रेकफास्ट सर्व करें सॉलिड फ़ूड। तो ब्रेकफास्ट में आप बेबी को ना फ्रूट प्यूरी या फिर वेजिटेबल प्यूरी दे सकते हैं, ये बेबी का ब्रेकफास्ट हो जाएगा। लंच की बात करें तो आप लंच में बेबी को ओट्स बनाकर दे सकते हैं, आप बेबी को राइस का अच्छे से मैश करके वो दे सकते हैं, आप वेजिटेबल प्यूरी दे सकते हैं जैसे कि कैरेट की प्यूरी या पंपकिन की प्यूरी, ये सब बनाकर दे सकते हैं, पर वो अच्छे से पकी हुई होनी चाहिए। राइस बनाने के लिए कुछ नहीं, राइस को अच्छे से उबाल कर उसको बहुत अच्छे से मैश कर लेना है और उसकी कंसिस्टेंसी की बात करें तो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं देना, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं देना है, बस ये ध्यान रखना है कि इसमें लम्प्स नहीं होने चाहिए। और ओट्स बनाने के लिए कोई भी जो क्वेकर ओट्स फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं यूज करती थी, उस ओट्स में थोड़ा सा आपको पानी डालना है और उसको अच्छे से पका लेना है पानी में और उसको फिर अच्छे से मैश करके आप बेबी को खाने के लिए दे सकते हैं। लंच में आप बेबी को ना थोड़ा सा कर्ड भी खिला सकते हैं बीच में, जैसे कि अगर आपका बच्चा खाने लग गया है तो थोड़ा सा कर्ड भी बीच बीच में आप खाने के लिए बच्चे को दे सकते हैं, बच्चों को बहुत ही पसंद होता है। नेक्स्ट देखिए, लंच के बाद जो आफ्टरनून स्नैक होगा उसमें आप बच्चे को क्या क्या दे सकते हैं। आप बच्चे को या तो ब्रेस्ट फीडिंग करा सकते हैं, आप बेबी को फॉर्मूला मिल्क दे सकते हैं। इसके अलावा बेबी को कोई भी फ्रूट प्यूरी दे सकते हैं। अगर फॉर एग्जांपल बच्चा आपका बनाना पसंद करता है तो आप बनाना को अच्छे से मैश करके वो खिला सकते हैं, या कोई भी फ्रूट प्यूरी वो आप बेबी को दे सकते हैं। अब बात करें डिनर की, तो डिनर में आप बेबी को क्या कर सकते हैं, एक तो आलू उबाल कर उसको अच्छे से मैश करके वो बेबी को खाने के लिए दे सकते हैं। उसके बाद आप बेबी को दाल बनाकर दाल को अच्छे से मैश करके वो खिला सकते हैं। आप थोड़ा चावल खिला सकते हैं बेबी को, आप ओट्स भी खिला सकते हैं, इसके अलावा वेजिटेबल प्यूरी खिला सकते हैं। तो देखिए, अब आपका बच्चा सात महीने का हो गया है, छह महीने में आपने कुछ कुछ चीजें खिला दी, जैसे मान लीजिए आपने बच्चे को मटर खिला के देख लिया, आपने बेबी को कैरेट यानी गाजर खिला के देख लिया, तो अब आप बच्चों को थोड़ी चीज़ें मिक्स करके भी खिला सकते हैं। जैसे कि गाजर की प्यूरी आप बना रहे हैं तो थोड़ा सा मटर भी उसमें अच्छे से पका लीजिए, बॉईल कर लीजिए और उसको फिर अच्छे से मैश करके खिलाइए। अब डिनर करने के कुछ टाइम बाद जब बच्चे का सोने का टाइम होता है तो आप बेबी को वही ब्रेस्ट फीडिंग कराइए या फिर फॉर्मूला मिल्क पिलाइए। अब बात करते हैं कि कौन से फ्रूट और वेजिटेबल्स जो है बच्चे को आप दे सकते हो सेवन मंथ्स में। तो फ्रूट्स की बात करें तो आप बेबी को बनाना मैश करके दे सकते हैं, आप पपाया को अच्छे से मैश करके दे सकते हैं, उसमें लम्प्स नहीं होने चाहिए, और आप बेबी को चीकू भी मैश करके दे सकते हैं। इसके अलावा आप बेबी को एप्पल और पेयर यानी कि सेब और जो नाशपाती होती है ना, उसको अच्छे से स्टीम में पकाकर ताकि वो बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाए, और ब्लेंडर की हेल्प से आप थोड़ा सा अच्छे से ग्राइंड करके एकदम प्यूरी फॉर्म में उसको दे सकते हैं। सब्जियों की बात करें तो आप सब्जियों में बेबी को उबला हुआ आलू खिला सकते हैं, गाजर की प्यूरी, कद्दू की प्यूरी, थोड़ा मटर को अच्छे से प्यूरी की फॉर्म में बनाकर वो खिला सकते हैं। आप स्वीट पोटैटो यानी कि शकरकंद की प्यूरी बनाकर भी बच्चे को खिला सकते हैं। इसके अलावा अगर हम अनाज की बात करें तो अनाज में आप बच्चे को चावल खिला सकते हो, आप ओट्स खिला सकते हो, आप दालें खिला सकते हो। दालें में मूंग दाल, मसूर दाल, ये आप बच्चों को खिला सकते हैं। दाल बनाते वक्त थोड़ा सा हींग और जीरे पाउडर का इस्तेमाल जरूर करना है। इस पूरी डाइट के अलावा बच्चे को आपको पानी भी बीच में पिलाते रहना चाहिए। अब जान लेते हैं कुछ टिप्स जो कि आपको जानना जरूरी है बच्चे को कुछ भी खिलाते वक्त। नंबर वन टिप कि बच्चे को एक बार में एक ही चीज आपको देनी है। अगर आपने बच्चे को छह महीने में कुछ चीजें ज्यादा खिलाकर नहीं देखी थी, फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं, तो हमेशा एक बार में एक ही चीज दें ताकि आपको पता लग पाए कि कहीं बच्चे को उससे एलर्जी तो नहीं है। अगर एलर्जी लग रही है तो वो चीज़ बच्चे को नहीं खिलानी है और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। अगर आपको लग रहा है कि दो चीज़ें मैंने ट्राई की थी अलग-अलग और उससे बच्चों को कोई एलर्जी नहीं हुई, तो आप बेबी को वो दो चीज़ें मिक्स करके भी खिला सकते हैं। और जब भी कोई नई चीज़ ट्राई करें तो दिन के टाइम पर ही आप ट्राई करें ताकि आप बेबी को डॉक्टर के पास ले जा पाएँ अगर बाई चांस बेबी को एलर्जी होती है तो। नेक्स्ट देखिए, जैसे मैंने बोला कि स्टार्टिंग में बच्चे को थोड़ी पतली प्यूरी देनी है, पर धीरे-धीरे जो प्यूरी का टेक्सचर है आपको थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा करते रहना चाहिए। गाढ़ा करने के बाद नेक्स्ट फेज जैसे आएगा, आपका बच्चा आठ नौ महीने का हो गया, बच्चे थोड़े दांत वांत निकलने शुरू हो गए हैं, तो आप बेबी को तब फिंगर फूड पे ला सकते हैं। नेक्स्ट आपको वेराइटी ऑफ फूड बच्चे को देना है, एक ही चीज लगातार बार-बार नहीं देनी है, वरना बच्चा इससे बोर हो जाएगा और खाने में इंटरेस्ट नहीं शो करेगा। तो अलग-अलग कलर की चीजें, अलग-अलग मतलब फ्रूट्स या अलग-अलग वेजिटेबल प्यूरीज, ये सब आपको बच्चे को देनी चाहिए। फ्रेंड्स ये भी ध्यान रखें कि अगर आपका बेबी खाना नहीं खाता है, अगर एक दो स्पून भी खा रहा है, तो आपको बच्चे के साथ जबरदस्ती नहीं करनी है। स्टार्टिंग में बेबी को टाइम लेने दें। अगर आप ज़्यादा ज़बरदस्ती करेंगे ना तो बच्चा खाने में इंटरेस्ट बिल्कुल शो नहीं करेगा और बच्चे को लगेगा कि मुझे ये चीज़ फोर्सफुली खिलाई जाती है, तो बच्चा वो चीज़ नहीं खाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि सात से आठ महीने के बच्चे को आप क्या-क्या चीजें खाने के लिए दे सकते हैं। कोई और क्वेश्चन है आपका तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, पर मुझे ये जरूर बताइएगा कि आप अपने बेबी को कौन सी फ्रूट प्यूरी या वेजिटेबल प्यूरी दे रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.